नमस्कार, आप सभी का आपके अपने YouTube channel Dinesh Rajvanshi पर हम एक बार फिर से स्वागत करते हैं। ये वीडियो श्रृंखला उत्तर प्रदेश जीएस के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यूपी से संबंधित जितने भी प्रश्न बन सकते हैं, चाहे वो हिस्टोरिकल हो या कोई रिवॉल्यूशन से संबंधित हो या आपका स्वतंत्रता संग्राम से, तो आज का टॉपिक होगा स्थापत्य कला, यानी दिल्ली सल्तनत और मुगल काल के जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हो सकते हैं। जामा मस्जिद हो, फतेहपुर सीकरी हो, शेख सलीम चिश्ती से संबंधित हो, जौनपुर नगर, अटाला मस्जिद, लाल दरवाज़ा, ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न बनते हैं। तो ये आपने फौरी नज़र पर देख लिया है। आज इसी प्रश्नों पर बात करेंगे हम। इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। उठाइए नोटबुक और कलम और रेडी हो जाइएगा प्रश्नों को नोट करने के लिए। लीजिए आपकी स्क्रीन पर आज का पहला प्रश्न ये रहा। पहला प्रश्न कह रहा है, इल्तुतमिश सुल्तान बनने से पूर्व कहाँ के इक्तेदार या सूबेदार थे? ये प्रश्न बहुत अच्छे से पूछा जाता है, इसलिए नोट करते जाइएगा। बदायूं, कन्नौज, जौनपुर या आगरा, ये विकल्प हैं आपके। राइट ऑप्शन आपने पहचान लिया होगा, मिलाइएगा क्या सही है आंसर। इसका राइट विकल्प है पहला ऑप्शन, बदायूं के गवर्नर थे इल्तुतमिश। यानी जब कुतुबुद्दीन ऐबक लाहौर में राजा या सुल्तान बने हुए थे तो इल्तुतमिश उस समय गवर्नर थे कहाँ के? बदायूं के। तो ये प्रश्न पूछा जाता है, इसलिए याद रखिएगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर दूसरा, बदायूं की जामा मस्जिद का निर्माण किसने कराया? कुतुबुद्दीन ऐबक, मोहम्मद गौरी, इल्तुतमिश या खिलजी, ये आपके विकल्प हैं और राइट ऑप्शन पहचान लिया होगा। इसका राइट विकल्प है सी ऑप्शन। दो प्रश्न का सी है, यानी इल्तुतमिश ने बदायूं में जामा मस्जिद का निर्माण कराया था। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर बहुत ही इंपॉर्टेंट देखिएगा, अशोक राजा से संबंधित है ये प्रश्न। टोपरा तथा मेरठ के दो अभिलेख हैं, स्तंभ लेख हैं, ये पिलर एडिक्ट हैं, इनको दिल्ली में कौन उखाड़ के ले आया था? पहचानिएगा। ये इंपॉर्टेंट GS बहुत इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रखिएगा, बार बार कह रहे हैं हम, नोट डाउन करते जाइएगा। अलाउद्दीन खिलजी, मोहम्मद गौरी, फिरोज शाह तुगलक, सिकंदर लोदी, राइट ऑप्शन इसका पहचान लिया होगा, मिलाइए क्या राइट है आपका, सी विकल्प सही है। फिरोज शाह तुगलक, एफ एस टी महोदय, ये आपके दोनों स्तंभ लेख या पिलर एडिक्ट को उखाड़ के कहाँ ले आए थे? दिल्ली। टोपरा और मेरठ, इन दोनों स्तंभ लेख को अशोक ने लिखवाया था। टोपरा हरियाणा में है, मेरठ उत्तर प्रदेश में है और इनको उखाड़ के दिल्ली में ले आया था फिरोज शाह तुगलक। क्लियर रहेगा आपको। अगला प्रश्न फोर, मलिक सरवर ख्वाजा जहां ने कब जौनपुर में सरकी साम्राज्य की स्थापना की थी? बहुत बार प्रश्न आया है और अनेक डायमेंशंस के साथ। सुनिए, सीधे सीधे पूछ लिया जाता है जौनपुर शहर की स्थापना किस साम्राज्य ने की, तो सरकी साम्राज्य ने की है। और देखिएगा, मलिक सरवर ख्वाजा जहां ने जौनपुर में सरकी साम्राज्य की स्थापना कब की, क्वेश्चन ये है।
तो फोर प्रश्न का आंसर आपने चुना होगा, पहचानिएगा इसका राइट ऑप्शन क्या है और मिलाइएगा। राइट ऑप्शन है फोर क्वेश्चन का डी विकल्प, तेरह सौ चौरानवे एडी या ईस्वी में ये जौनपुर में सरकी साम्राज्य स्टेबल होता है। क्लियर रहेगा आपको, ये डायनेस्टी है सरकी डायनेस्टी जो जौनपुर, जौनपुर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये पूर्व का सिराज कहा जाता है इस शहर को। अगला प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर, देखिएगा प्रश्न आ चुका है, सिराज ए हिंदुस्तान किस नगर को कहा जाता है? सिराज ए हिंदुस्तान, राइट ऑप्शन पहचान लिया होगा, पहला विकल्प राइट है, जौनपुर को सिराज ए हिंदुस्तान या पूर्व का सिराज कहते हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर सिक्स, किस शासक ने जौनपुर पर आक्रमण कर इसे दिल्ली सल्तनत में मिला लिया? जौनपुर पर आक्रमण किया और दिल्ली डायनेस्टीज में, सल्तनत में, दिल्ली पीरियड में मिला लिया था इसको। अलाउद्दीन खिलजी, बहलोल लोदी, सिकंदर लोदी, इब्राहिम लोदी, ये विकल्प में हैं। आपने राइट ऑप्शन चुना होगा, इसका मिलाइए क्या सही है, तो इसका राइट विकल्प है सिक्स का बी ऑप्शन। बहलोल लोदी ने इस जौनपुर को दिल्ली सल्तनत के अंदर ला दिया था जीत करके, तो क्लियर रहेगा। सेवन, आगरा की स्थापना किसने की थी? बहलोल लोदी, सिकंदर लोदी, खिज्र खान, फिरोज तुगलक। राइट ऑप्शन मिलाइएगा और पहचानिए इसका राइट ऑप्शन क्या है, नोट कीजिएगा। सेवन प्रश्न का आपका बी ऑप्शन सही है, सिकंदर लोदी आगरा शहर की स्थापना करते हैं, बहुत बार प्रश्न पूछा गया है। देखिएगा बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न एट आ चुका है और वीडियो जैसा एग्जाम है ये ग्राम विकास अधिकारी का, ऐसे ही प्रश्न उसमें पूछे जाते हैं। यूपी ट्रिपल एस सी के ये सबसे फेवरेट प्रश्न हैं। रामानंद का जन्म कहाँ हुआ था? प्रयागराज, मथुरा, बरेली या बनारस? राइट ऑप्शन पहचाना होगा प्रयागराज। नोट कीजिएगा इस प्रश्न को, रामानंद का जन्म प्रयागराज में हुआ था, इलाहाबाद में। अगला प्रश्न है आपका, काशी बनारस में किस भक्तिकालीन संत का जन्म हुआ था? रामानंद, सूरदास, तुलसीदास, रैदास। पहचान लिया होगा इसका राइट ऑप्शन, मिलाइए क्या राइट हो आप, तो डी विकल्प सही है। रैदास महोदय का जन्म हुआ था बनारस काशी में, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है टेन, विजयनगर में वैष्णव संप्रदाय की स्थापना की थी। विजयनगर और बहमनी साम्राज्य आपने देखे होंगे दक्षिण भारत में, उसमें वैष्णव संप्रदाय की संस्थापक, संस्थापना या स्थापना किसने की थी? राइट ऑप्शन पहचानिए, वल्लभाचार्य, रामानंद, रविदास या सूरदास। राइट ऑप्शन है इस प्रश्न का पहला विकल्प, वल्लभाचार्य ने विजयनगर में वैष्णव संप्रदाय की स्थापना की थी। अगला प्रश्न है इलेवन आपकी स्क्रीन पर, निम्न भक्ति संतों में से किसका उत्तर प्रदेश में हुआ था जन्म? यानी कौन है जो उत्तर प्रदेश में जन्म लिए हैं? कबीरदास, तुलसीदास, सूरदास या ये सभी? कितना आसान प्रश्न है और डी विकल्प पर नजरें जा रही होंगी सभी की, यानी सभी तीनों कबीरदास, सूरदास, तुलसीदास, इनका जन्म यूपी से है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर ट्वेल्व ये रहा, बाबर को अपने शासन के शुरुआती दिनों में उत्तर प्रदेश के कौन से क्षेत्र में अफगानों के प्रतिरोध का सामना करना पड़ा था? मुगल वंश का स्थापना करने वाला बाबर, उसको प्रतिरोध झेलना पड़ा था शुरुआती दिनों में उत्तर प्रदेश के किन क्षेत्रों से? जौनपुर, गाजीपुर, इटावा या ये सभी? राइट ऑप्शन इसका भी पहचान लिया होगा, इसका भी डी ऑप्शन है, यानी इन सभी क्षेत्रों से अफगानों के प्रतिरोध का सामना करना पड़ा था इस बाबर को। अगला प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर थर्टीन, घाघरा के तट पर बाबर ने किसको हराया था? बाबर के युद्ध बहुत अच्छे से पूछे जाते हैं, तो ध्यान रखिएगा। तेरह प्रश्न का ऑप्शन, घाघरा के तट पर बाबर ने किसको हराया था? महमूद लोदी, नुसरत शाह को या ए बी दोनों को या उपयुक्त में से कोई नहीं। इसका राइट ऑप्शन है महमूद लोदी और नुसरत शाह दोनों को, यानी ए और बी घाघरा नदी के तट पर बाबर से हार गए थे, तो ये आपका सी ऑप्शन सही होगा। अगला प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर देखिएगा, सिंपल प्रश्न, जीटी रोड का निर्माण किस शासक ने कराया था? GT road, Grand Trunk Road का निर्माण Firoz Tughlaq, Akbar, Sikandar Lodi, Sher Shah Suri. Right option इसका लिख भेजिएगा कमेंट बॉक्स में। ये 14 प्रश्न का आंसर हम आपसे कमेंट बॉक्स में चाहेंगे। और अपने इस वीडियो का एक्सपीरियंस, अनुभव भी बताइए, क्या ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है या नहीं आपकी नज़र में, ये भी हमें कमेंट बॉक्स में इस वीडियो का एक्सपीरियंस लिख भेजिएगा। और जो हमने दो वीडियो बनाए हैं अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के पार्ट एक, पार्ट दो, उसमें दूसरे वीडियो का कमेंट बॉक्स का प्रश्न ये रहा आपकी स्क्रीन पर। आपसे पूछा गया था चौरी चौरा घटना कब घटित हुई थी? 1922, 1920, 1921 और 1923। आप सभी ने कमेंट बॉक्स में इसका राइट ऑप्शन भेजा है। आप सभी दोस्तों का शुक्रिया, आपने राइट ऑप्शन भेजा है लिख करके 1922 ए विकल्प। यानी चौरी चौरा घटना कब घटित हुई थी? 4 फरवरी 1922 को। कब घटित हुई है? 4 फरवरी 1922 को। इस पिलर को देख पा रहे होंगे, ये एक हम लोगों ने स्मारक बना दिया है, शहीद स्मारक चौरी चौरा गोरखपुर। पूरी डिटेल नोट कर लीजिएगा। यह घटना कहाँ हुई थी? गोरखपुर में हुई थी 4 फरवरी 1922 को। जो वहाँ पर एक पत्थर बनवा रखा है, लगा रखा है उनने स्मारक, उसमें 4 फरवरी डेट है, जबकि किताबों में 5 फरवरी दी जाती है। तो दोनों को ध्यान रखिएगा, 5 फरवरी ऑथेंटिक है किताबों में, लेकिन जो पत्थर है उसमें नोट है वो 4 फरवरी 1922। कभी घूमने जाएँ तो देखिएगा इस डेट को भी और गौर से नोट कीजिएगा। लॉर्ड रीडिंग वायसराय थे इस समय जब ये चौरी चौरा घटना हुई थी। 22 पुलिस वालों को, एक अपर अधिकारी था और 21 पुलिस वालों के नॉर्मल सिपाही थे, उनको जला दिया था, जेल के अंदर बंद कर दिया था और किसानों की जो भीड़ थी उसने आग लगा दी थी। तो ध्यान रखिएगा चौरी चौरा घटना में कितने पुलिसकर्मी मारे गए थे। और इस घटना के बाद गांधी जी ने असहयोग आंदोलन को वापस ले लिया था।
क्लियर हो गया होगा ये प्रश्न। शहीद स्मारक चौरी चौरा गोरखपुर, याद रखिएगा ये इंपॉर्टेंट घटना। पहुंचते हैं आज के प्रैक्टिस सेट पुनः 15 प्रश्न आपकी स्क्रीन पर ये रहा। अकबर के नौ रत्नों में से एक टोडरमल उत्तर प्रदेश के किस स्थान से थे? ये आपसे प्रश्न हमने बहुत पहले प्रैक्टिस सेट में भी कराया था। अकबर के नौ रत्न थे, उनमें एक टोडरमल महोदय थे, ये एक वित्त मंत्री थे, फाइनेंस मिनिस्टर। आईने दहसाला जैसा ये एक नियम देते हैं, आईने दहसाला, ये एक इनकी वार्षिक वित्तीय प्रणाली होती है आईने दहसाला। और टोडरमल वित्त मंत्री रहे हैं अकबर के नौ रत्नों में। उत्तर प्रदेश के किस स्थान से हैं? कालपी, सीतापुर, कन्नौज या प्रयागराज? तो पंद्रह प्रश्न का आंसर आपने सोच लिया होगा। राइट ऑप्शन है सीतापुर। सीतापुर जिले से संबंधित हैं टोडरमल, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर सिक्सटीन, किस शासक ने मुगल साम्राज्य की आरंभिक राजधानी आगरा से दिल्ली स्थानांतरित की थी? किस मुगल साम्राज्य की आरंभिक राजधानी आगरा से दिल्ली किस शासक ने स्थानांतरित की थी? सिकंदर लोदी, जहांगीर, औरंगजेब, शाहजहां। पहचान लिया होगा इसका आंसर। 16 प्रश्न का डी विकल्प सही है। शाहजहां ने आगरा से राजधानी दिल्ली वापस ले गए थे। क्लियर रहेगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर 17, आगरा की मोती मस्जिद, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। आगरा की मोती मस्जिद का निर्माण किसने कराया था? अकबर, शाहजहां, औरंगजेब, दारा शिकोह। इस प्रश्न में हमेशा धोखा रखते हैं हम लोग कि आगरा की मोती मस्जिद तो अकबर होंगे, गलत था आंसर इसका। इसका राइट विकल्प है बी विकल्प। शाहजहां ने राजधानी जरूर आगरा से दिल्ली की थी, लेकिन आगरा की मोती मस्जिद किसने बनवाई थी? शाहजहां। तो सत्रह प्रश्न का आंसर बी विकल्प। अगला प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर, जामा मस्जिद कहाँ अवस्थित है? जामा मस्जिद कहाँ लोकेटेड है? तो बताइएगा। 18 प्रश्न का आंसर संभल, आगरा, सिकंदरा या जौनपुर। सोच लिया होगा राइट ऑप्शन। इसका राइट विकल्प है संभल। संभलपुर में क्या है? जामा मस्जिद। ध्यान रखिएगा जामा मस्जिद कहाँ स्थित है? यूपी के संभल में, याद रखिएगा। एक दिल्ली में भी है जामा मस्जिद, लेकिन ये जामा मस्जिद संभल वाली पूछी गई है, यानी यूपी से, याद रखिएगा। 18 प्रश्न का ए ऑप्शन। अगला है 19, फतेहपुर सीकरी नामक शहर की स्थापना किसने की थी? अकबर, जहांगीर, शाहजहां या औरंगजेब? राइट ऑप्शन इसका पहचान लिया होगा, मिला लीजिएगा। राइट ऑप्शन है इसका पहला विकल्प, फतेहपुर सीकरी नामक शहर अकबर ने बसाए थे। अगला है आपका प्रश्न 20, जहांगीरी महल का निर्माण किसने कराया था? जहांगीरी महल का कंस्ट्रक्शन किसने कराया? जहांगीर, अकबर, हुमायूं या शाहजहां?
20 प्रश्न का राइट ऑप्शन है अकबर। जहांगीरी महल का निर्माण अकबर ने कराया था। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर 21, शेख सलीम चिश्ती का मकबरा किस शासक के द्वारा बनवाया गया? ये बहुत इंपॉर्टेंट चिश्ती साम्राज्य की जो मकबरे हैं वो पूछे जाते हैं, तो इनको नोट करते जाइए। शेख सलीम चिश्ती का मकबरा किस शासक ने बनवाया था? तो 21 प्रश्न का आंसर सोच लिया होगा, मिलाइए, बी विकल्प सही है। अकबर ने शेख सलीम चिश्ती का मकबरा या दरगाह बनवाई थी। क्लियर रहेगा। अगला प्रश्न है 22 आपकी स्क्रीन पर। हाँ, थोड़ा सा इस प्रैक्टिस सेट में क्वेश्चन संख्या 28 रहेगी, ज़्यादा नहीं है। 6 क्वेश्चन थे तो हमने कहा क्यों पार्ट दूसरा बने, इसी में बढ़ाए दे रहे हैं आठों प्रश्न। 22 प्रश्न है, 1764 के बक्सर के युद्ध में अंग्रेजों के खिलाफ अवध के किस नवाब ने मीर कासिम और मुगल सम्राट का साथ दिया था? 1764 बक्सर के युद्ध में अंग्रेजों के खिलाफ अवध के किस नवाब ने मीर कासिम और मुगल सम्राट का साथ दिया था? तो अवध का नवाब पूछा है, सादत खां, सफदर जंग, वाजिद अली शाह, शुजाउद्दौला। ये प्रश्न लगातार आते हैं और हमेशा कंफ्यूजन रहता है, इसलिए राइट ऑप्शन नोट कीजिएगा। 22 प्रश्न का डी ऑप्शन सही है, शुजाउद्दौला ने साथ दिया था। क्लियर रहेगा, शुजाउद्दौला ने मुगल सम्राट और मीर कासिम अवध के नवाब का साथ दिया था। क्लियर रहेगा। अगला प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर ये 23, अवध के किस नवाब ने अवध की राजधानी फैजाबाद से स्थानांतरित कर लखनऊ स्थापित की थी? यूपी से बहुत इंपॉर्टेंट, थोड़े से डीप हैं ये प्रश्न, लेकिन आते हैं एग्जाम में, कोई भी वनडे हो या आपका पीसीएस जैसा एग्जाम हो। 23 का आंसर पहचानिए, सादत खां, आसफुद्दौला, शुजाउद्दौला, वाजिद अली शाह। 23 का राइट ऑप्शन है सी विकल्प, आसफुद्दौला। आसफुद्दौला ने राजधानी फैजाबाद से लखनऊ स्थानांतरित कर दी थी। अगला प्रश्न है 24 आपकी स्क्रीन पर, अवध के किस नवाब के शासनकाल में अवध को कुशासन के आरोप से ब्रिटिश साम्राज्य ने मिला लिया था? क्योंकि राज झड़प नीति डॉक्ट्रिन ऑफ लेप्स चालू थी और उस पर कोई नियम नहीं फॉलो हो पा रहा था, तो अवध पर कहा कि कुशासन है, यानी बुरा शासन चल रहा है, इसी आरोप के तहत ब्रिटिश ने या ब्रिटिश साम्राज्य अंग्रेजों ने भारत में मिला लिया था, यानी अपने साम्राज्य में मिला लिया था। ठीक है, तो वाजिद अली शाह, आसफुद्दौला, शुजाउद्दौला, सफदरजंग कौन सा नवाब था उस समय जब ये राज झड़प नीति पर कुशासन का आरोप लगाते हुए मिला लिया था? तो राइट ऑप्शन इसका वाजिद अली शाह है, पहला विकल्प सही है, ध्यान रखिएगा 24 का फर्स्ट विकल्प है। अगला प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर 25, अवध को कुशासन के आधार पर कब ब्रिटिश साम्राज्य में मिला लिया गया था? तो वर्ष भी नोट कर लीजिएगा। इस 25 प्रश्न का बी विकल्प है, वाजिद अली शाह 1856।
1856 में अवध को अंग्रेजों ने कुशासन का आरोप मिला लगा करके मिला लिया था। 26 प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। एतमादौला के मकबरे के संबंध में निम्न कथनों पर विचार करना है और आगे कूट दिए गए हैं उनको भी हम दिखा रहे हैं, पहले इन पॉइंट पर डिस्कस कर लीजिएगा। इसका निर्माण मुमताज महल ने कराया था, एतमादौले का मकबरे का। यह मकबरा पेत्रा ड्यूरा शैली में बना था। ये अभी यूपी पैट में आई थी ये शैली, अलंकरण यानी एक सजावट की डिजाइन का एक प्रकार है पेत्रा ड्यूरा शैली। तो इसको ध्यान रखिएगा किस शैली में बताया गया है, पेत्रा ड्यूरा, और निर्माण किसने कराया, पेत्रा ड्यूरा शैली में ये एतमादौले का बताया जाता है, मुमताज महल। तो इसको देखते हैं अभी सही है या गलत। ये कूट देखिएगा यहाँ पर दिए गए हैं, तीसरा कूट भी दिया गया है। इस मकबरे में लाल संगमरमर का प्रयोग किया गया है। इसको थोड़ा सा एक साथ देख लीजिएगा, देखिएगा पेज में हम जूम आउट करे दे रहे हैं। ये आपका प्रश्न पूरा ये रहा। 26 प्रश्न यहाँ है। पहला पॉइंट अगर देख पा रहे हो, दूसरा पढ़ लिया है, तीसरा भी पढ़ लिया है। यानी मुमताज महल ने निर्माण कराया। यह मकबरा पेत्रा ड्यूरा शैली में अलंकृत है। इस मकबरे में लाल संगमरमर का प्रयोग है और पूछा गया है असत्य कथन। इसका राइट ऑप्शन है 26 का बी विकल्प, यानी 1 और 3 गलत हैं। ध्यान से देखिएगा, पहला पॉइंट और तीसरा पॉइंट गलत है, मात्र दूसरा सही है। यानी यह मकबरा किस शैली में बना हुआ है, पिएत्रा डेवरा शैली। तो ये 1 और 3 गलत हैं, दूसरा पॉइंट सही है। ध्यान से सुन लिया होगा, नोट कर लिया होगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर 27, सुमेलित करना है कुछ। तो सुमेलित करने के लिए थोड़ा सा इसको हम जूम आउट कर रहे हैं और देखिएगा क्या सही है आपका। तो इसमें आपके कुछ निर्माण दिए गए हैं और निर्माता, जौनपुर नगर का निर्माता पूछा गया है, जौनपुर नगर दिया गया है। तो इसका राइट ऑप्शन ध्यान से देखिएगा, पहला फिरोज तुगलक, अभी आपने पढ़ा था इसको, तो पहले का क्या होगा, दूसरा। और फिर आगरा सिकंदर लोदी, तो बी का पहला, क्लियर हो गया। और सी अटाला मस्जिद, अटाला मस्जिद का है सी का 4 इब्राहिम शाह सरकी, यानी अटाला मस्जिद सरकी शासकों ने बनवाई थी। और लाल दरवाजा बचा डी और हुसैन शाह सरकी। तो ये आपके क्लियर हो गए हैं और इसका सही होगा ऑप्शन पहला विकल्प, कौन सा, ए का दूसरा, बी का 1 और सी का चौथा और डी का 3। ये इंपॉर्टेंट रहेगा, इसको नोट कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर 28। आज की वीडियो का ये अंतिम प्रश्न है 28, सुमेलित नहीं है पूछा गया है, यानी कौन सा सुमेलित नहीं है। जामा मस्जिद संभल बाबर, जामा मस्जिद संभल वाली जामा मस्जिद किसने बनवाई है, संभलपुर में बाबर ने। इलाहाबाद का किला अकबर ने। एतमादौला का मकबरा नूर जहां ने, अभी देखा था वो गलत हो गया था, एतमादौला का मकबरा मुमताज ने नहीं, नूर जहां ने बनवाया है। और अकबर का मकबरा अकबर, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट मैचिंग है जो पूछा गया है, सुमेलित नहीं है, तो यही आपका डी विकल्प सुमेलित नहीं है, यानी अकबर ने अकबर का मकबरा नहीं बनवाया था।
क्लियर रहेगा। और बाकी सुमेलित हैं। ये इंपॉर्टेंट प्रैक्टिस सेट अगर पीडीएफ चाहिए तो कमेंट बॉक्स में भेज दीजिएगा, हम ये पीडीएफ भी उपलब्ध करा देंगे आपको, लेकिन ये इंपॉर्टेंट प्रश्नों को नोट जरूर कीजिएगा। क्लियर है। आपको अगर किसी क्वेश्चन में डाउट है तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिख भेजिएगा और अगले वीडियो में आपके अनुभवों के साथ हम फिर हाजिर होंगे। आप कमेंट बॉक्स में अपने एक्सपीरियंस ज़रूर लिख भेजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching video. जय हिंद।